हेलो फ्रेंड्स, Anoothie में आपका स्वागत है। गुफ्तगू में इससे पहले मैंने अपने और अपनी माँ के संस्मरण आपसे शेयर किए, जैसे एलियन का अनुभव मेरी माँ को जो उनके बाल्यकाल में हुआ वो किया। फतेहपुर सीकरी में मेरा, मेरी माँ का, हमारे, मेरी बहन का, हमारे परिवार का जो संस्मरण वो मैंने शेयर किया। और इस तरह से मैंने आगे बढ़ते हुए जगन्नाथपुरी में जो मेरा, मेरे बच्चे के साथ, मेरे हस्बैंड के साथ, परिवार के साथ जो मेरा संस्मरण था वो मैंने शेयर किया, भगवान की कृपा शेयर करी। आज उसी में आगे कड़ी में आगे बढ़ते हुए मैं आपसे अपना एक संस्मरण शेयर करूंगी उड़ीसा का। प्रभु में मेरी बहुत श्रद्धा है। मैं जानती हूँ कि प्रभु हैं, उनका लोग मानते हैं उनका अस्तित्व है या नहीं है, ये श्रद्धा है। श्रद्धा ना तो हम किसी को जबरदस्ती दिलवा सकते हैं, ना हम किसी की तोड़ सकते हैं और ना किसी से हम श्रद्धा छीन सकते हैं, और छीनना तो अपराध है। तो मेरी श्रद्धा मेरे प्रभु में रही है और उसका समय समय पर प्रभु ने मेरे को अपने होने का सबूत दिया है। तो उसी में आगे बढ़ते हुए मैं उड़ीसा का अपना संस्मरण आपके सामने पेश करती हूँ, शेयर करती हूँ। उड़ीसा में मैं थी और उड़ीसा में तब मेरे बच्चे छोटे-छोटे थे। बेटी मेरी गोदी में थी चार पांच महीने की और मेरा बेटा था साढ़े चार साल का। और स्कूटर था हमारे पास, कार नहीं थी। और उड़ीसा में सी बीच से सिर्फ एक किलोमीटर दूर हमारा घर था और एक किलोमीटर दूर सी बीच के पास ही मेरे फ्रेंड्स का, हमारे फ्रेंड्स का घर था। तो उस दिन हमेशा की तरह हम घूमने निकले, अपने गैराज में से हमने स्कूटर निकाला और ठंडी हवा खाते हुए हम चल पड़े अपने फ्रेंड्स के पास। एक किलोमीटर बहुत दूरी नहीं होती, लेकिन स्कूटर स्टार्ट किया और बड़े आराम से हम चल पड़े। और बिल्कुल ये एहसास ही नहीं हुआ कि कोई हमें तकलीफ हो रही है बैठने में, कोई परेशानी हो रही है, और बड़े आराम से हंसते मजाक करते हम लोग चल पड़े। जब हम वहां पर उनके यहाँ रुके तो बहुत सारे वहां नारियल के पेड़ और पूरा नारियल के पेड़ का वो जंगल जैसा था और वहां से समुद्र का किनारा पांच मिनट का रास्ता था और बहुत सुंदर इलाका था। तो हम खड़े हुए सड़क के किनारे ही वो हमको घूमते हुए मिल गए। हम ऐसे उनसे बातचीत करने लगे।
उन्होंने बोला चलो सी बीच तक चलते हैं। हमने जैसे स्कूटर स्टार्ट किया, मेरे हस्बैंड बैठे, मैं बैठ भी नहीं पाई थी कि मेरे हस्बैंड बोले एक मिनट, ऐसा लग रहा है कि टायर वॉबलिंग कर रहा है, हिल रहा है, कुछ गड़बड़ है। स्कूटर खड़ा किया दोबारा, देखा तो हमारे पीछे के स्कूटर के पहिए में एक भी पेच नहीं था, वो बिना पेच के चल रहा था। बड़ा ताजुब हुआ। अभी अभी तो हम अपने घर से बंद गैराज जिसमें ताला लगा हुआ था, स्कूटर निकाल कर सीधे यहाँ आए हैं और बिना पेच के स्कूटर चलता हुआ आया है। आसपास देखा कहीं पेच गिर गया हो सड़क पे, कुछ भी नहीं था। तो बिना पेच के चलता हुआ आया हम सबको, हम चारों को लेकर के, लेकिन हमें एहसास तक नहीं हुआ कि स्कूटर गिर जाएगा या कोई एक्सीडेंट हो जाएगा या स्कूटर का पहिया हिल रहा है। लेकिन जब हमने दोबारा स्टार्ट किया तो पहिया एकदम हिलता हुआ महसूस हुआ। तो ये क्या था? ये क्या चमत्कार था? किसने हमारी रक्षा की थी? बंद गैराज में स्कूटर के पहिए के पेंच कैसे निकल गए? कहाँ निकल गए? बंद गैराज में वो गिरे हुए हमें मिले क्यों नहीं? वो कहाँ चले गए थे पेच, हमें नहीं मालूम। और कैसे हमारी रक्षा हुई हमें नहीं मालूम। तो कहीं तो मेरे प्रभु ने रक्षा करी, और अगर रक्षा एक बार करी और दूसरी बार उन्होंने सचेत कर दिया कि मत चलाओ। प्रभु रक्षा करने वाले बलवान हैं। ये मानना नहीं मानना हमारे ऊपर है। हम कह सकते हैं हमारी किस्मत थी तो हम बच गए, हम ये कह सकते हैं हमारी बदकिस्मत थी तो हमें आघात हो गया। किस्मत है, कर्म दंड है। इस संसार में हम सब कर्म दंड से जुड़े हैं, लेकिन हरि नाम में शक्ति वो है कि जो पत्थर को भी पूजनीय बना देती है। हरि नाम में शक्ति है। उस हरि नाम के चलते ही हमको हमेशा प्रभु ने अपनी उपस्थिति बताई है, अपनी रक्षा का हाथ हमारे ऊपर रखा है। मैंने हमेशा महसूस किया है, अगर किस्मत है तो हमेशा मेरी वो किस्मत साथ क्यों नहीं देती? लेकिन प्रभु हैं और हमेशा उन्होंने मुझे अपने होने का सबूत दिया। किस्मत साथ छोड़ सकती है, जैसे दुर्योधन को नारायणी सेना मिली क्योंकि दुर्योधन ने वही मांगी।
क्योंकि दुर्योधन को संख्या पे, संसार की संख्या पे विश्वास था और अर्जुन को प्रभु वासुदेव के होने पर विश्वास था। तो यही मेरी स्थिति है, मेरे परिवार की स्थिति है। हमें प्रभु के अपने साथ होने पर विश्वास है और उसको मैंने हर वक्त हर पल महसूस किया है। आप भी सोचिए और विचारिए कि ये क्या है और अपने कमेंट ज़रूर मुझे बताइए, कमेंट्स लिखिए, मुझे बताइए। और मैं आशा करती हूँ आपको मेरा संस्मरण सोचने के लिए मजबूर करेगा और हरि सुमिरन की तरफ आपको अग्रसर करेगा। हरि सुमिरन करते रहिए, प्रभु का ध्यान करते रहिए, गुरु का ध्यान करते रहिए, गुरु की शरण पकड़े रहिए और प्रभु के चरणों में सदैव अपना ध्यान रखिए। हरि सुमिरन करते हुए मैं आज की शेयरिंग यहीं समाप्त करती हूँ, संस्मरण यहीं समाप्त करती हूँ। मैं आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा और आप प्रभु का सुमिरन करते रहिए। Thank you so much friends, thanks a lot. Anoothie में विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, राधा स्वामी।